अनच्छी क्रियाएं तथा प्रतिवर्ति क्रियाएं एक दूसरे से किस प्रकार भीन है यानि कि अनच्छी क्रियाएं तथा प्रतिवर्ति क्रियाएं एक दूसरे से किस प्रकार भीन है यानि कि अलग है तो यह प्रस्ण जो है क्लास 10 की साइंस से है और यह है वाईलोजी से और ये है NCRT book से और खास प्राइटिक परिशा के लिए है इसलिए आप लोग वीडियो को मत किज़ेगा वीडियो किलास तक जरू दिखेगा तो इस तरह से यहां पर हम बनाये हुए हैं आपको पहले अनच्छी क्रियाएं बताएंगे फिर इसके बाद प्रतिवरती अपनी इच्छा अनुसार नहीं उसे रोक सकते नहीं कुछ नहीं कर सकते यानि कि वे हमारे इच्छा के अनुसार नहीं चलेगा तो उसे हम अनैच्छे क्रियाएं कहते हैं और ये प्रतिवरती क्रियाएं क्या होती है वैसी क्रियाएं होती है यानि कि यह होता है शेहट जाता है, तो यह क्या है, यह प्रतिवर्ति क्रिया है, ठीक है, तो यह स्वता होता है, और इसका नियंतरन जो है, मेरू रज्यू करता है, और यह अनची क्रिया है, इसका नियंतरन जो है, यह मस्टिक्स करता है, तो यहां पर हम लिखेंगे, वे क्रियाएं, क्या अपनी इच्छा नुसार सूच विचार कर भी नहीं कर पाते पाते उसे अन्यच्छी क्रियाएं कहते हैं यह हो गया अन्यच्छी क्रियाएं जैसे आपका जो है जैसे हिर्दय असपंदन जैसे कि घ Pandan इसे इच्छा पर चला सकते हैं नहीं तो जैसे कि हिर्दय असपंदन तो 2000 एन ऐस पन्दन ठीक है यह पर लिखें कि प्रतिवर्द्धि क्तियाया के लिए इसमें एक और लाइंड लिग यह जो है अनेचिक क्रिया मस्तिक्स द्वारा नियंत्रित होता है यहां पर लिखे थोड़ा लिख दिजिए यहां पर अनेचिक क्रियाए मस्तिक्स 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 द्वारा नियंत्रित होता है अब देखे प्रतिवर्थी क्रिया है तो यहां पर हम लिखेंगे अचानक क्या लिखेंगे अचानक उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया अनुक्रिया जिसमें जिसमें मस्तिस्क की भूमी का नहीं होती उसे प्रतिवर्थी प्रतिवर्थी क्रियाएं कहते हैं जैसे जैसे गर्म वस्तु के छूने पर हाथ का पीछे हटना यहोती प्रतिवर्थी क्रिया यह जो होता है मेर राजु द्वार्ण गें शिसमें क्रियाएं मेरू रज्जू द्वारा नियंत्रित होती है इस प्रकार जो है एक दूसरे से दोनों अलग है अगर पुछा जाए अनैची क्रियाएं तथा परतिवरती क्रियाएं एक दूसरे से किस प्रकार भीन है यानि एक दूसरे से किस प्रकार अलग है तो आप लिखेगा अनैची क्र पहले लिखेगा और उसके बारे में लिखेगा है वे क्रियाएं जो हम अपनी इच्छा नुसार सूच विचार कर भी नहीं कर पाते याद कि वैसी क्रियाएं जिसे हम जो है अपनी इच्छा नुसार सूच विचार कर नहीं कर पाते उसे अनैच्छी क्रियाएं कहते हैं जैसे हrise को दिख और पुद्धीपन के प्रती अनुक्रियाँ जिसमें मस्तिक्स की भूमिकह नहीं होती उसे प्रतिवर्धि solchen कहते हैं उसी क्या कहते हैं प्रतिवर्धिаки क्रियाएं जैसे गर्म बस्तु के छूने पर हाथ का पीछे हटना जैसे कोई गर्म बस्तु को छू दिये तो हाथ पीछे हट गया यह क्या हो गया यह प्रतिवर्तिक हो गया ठीक है प्रतिवर्ति क्रियाएं मेरा रजु द्वारा नियंत्रित होती है और यह जो है यह मस्टिक्स द्वारा नियंत्रित होती है